आज महामहिम श्रीमती द्रौपदी मुर्मू जी से मेरी शिष्टाचार मुलाकात हुई। bihar वासियों का उन्होंने बहुत बहुत आभार व्यक्त किया है और bihar में एक खुशी की बात यह है कि आठ से ज़्यादा विधायकों ने द्रौपदी मुर्मू के पक्ष में वोट देने का काम किया। कुल मिला के 133 वोट मिले हैं। 125 की हमारी स्ट्रेंथ थी क्योंकि 26वां वोट सुभाष सिंह जी नहीं आ पाए थे और दो वोट रिजेक्ट हुए हैं। उसके बावजूद भी हमें 133 वोट मिलना यह बताता है कि हमारे विरोधी दल में भी ऐसे बहुत सारे हैं जो विरोधी दल के कार्य से बिल्कुल संतुष्ट नहीं है और श्रीमती द्रौपदी मुर्मू जी और एनडीए के साथ जाना उन्होंने पसंद किया है। मैं bihar सहित देश के उन सभी विधायकों का धन्यवाद करता हूं जिन्होंने सही वक्त पर सही फैसला लेकर के महामहिम द्रौपदी मुर्मू जी को वोट देकर उन्हें राष्ट्रपति बनाने में मदद करने का काम किया।
बीच बीच में विपक्षी लोगों की तरफ से कहा जाता है कि बहुत सारे लोग विधायक हमारे संपर्क में हैं, ये सब बातें होती रही हैं, लेकिन जो क्रॉस वोटिंग हुई है इस पर आप क्या कहें? उनके विधायक आपके संपर्क में हैं?
हमारी कुल क्षमता 126 की है। एक सुभाष जी बीमार पड़े थे, 125 की हमारी क्षमता है। वोट हमें 133 मिला है, दो वोट रिजेक्ट होने के बावजूद भी 133 मिला है। तो आप इससे समझ सकते हैं कि कौन कहाँ है, किधर है। नेता के प्रति इतना आक्रोश उन्हीं के दल में है, वो सबको अपना हरवाहा चरवाहा समझते हैं। जो अगर कोई यादव समाज का बेटा अपने बल पे किसी एक अलग मुकाम पे पहुंच जाता है तो उसे जानबूझकर बदनाम करने की कुचेष्टा करते हैं। उन्हें यह पसंद नहीं है कि उनके अलावा कोई भी यादव समाज का कोई भी व्यक्ति किसी भी क्षेत्र में आगे बढ़े। और यह कोई नई बात नहीं है। 1990 से 2005 तक का इतिहास भी देखिए तो मैं चैलेंज करता हूं राजद को कि वह डाटा दे कि उसने कितने यादव समाज को नौकरी देने का काम किया। तो यह केवल वोट बैंक के लिए लोगों को धोखा देकर बकवास करके बात करते हैं। भारतीय जनता पार्टी में उनसे ज़्यादा बड़े नेता, उनसे ज़्यादा प्रतिष्ठित नेता और उनसे ज़्यादा ज़मीन पर लड़ाई लड़ करके इस मुकाम पर पहुंचने वाले नेता हमारे पास हैं। और bihar में सभी समाज भारतीय जनता पार्टी के साथ है। हम 110 लड़ करके चौहत्तर जीते और एक सौ सत्तावन लड़के पचहत्तर जीतने वाला हमें ज्ञान बघारता है।